आज की राजनीति कितनी मौका परस्त और संवेदनहीन हो चुकी है, यह मध्य प्रदेश में हो रहे उपचुनाव के दौरान मांधाता विधानसभा क्षेत्र के चुनाव प्रचार के दौरान मुंदी में आयोजित भाजपा की चुनाव प्रचार सभा में उस समय देखा गया जब सिंधिया के भाषण सुनने आए किसान की पांडाल में ही मौत हो गई, लेकिन मौत के बावजूद स्थानीय भाजपा नेता संवेदनहीन होकर भाषण देते रहे। ज्योतिरादित्य सिंधिया के आने से पहले किसान के शव को अस्पताल पहुंचाया गया। सिंधिया को भाषण के पहले जब घटना की जानकारी दी गई तो उन्होंने मंच से उसे दो मिनट का मौन रखकर श्रद्धांजलि दी। लेकिन किसानों के हित की बात करने वाली भाजपा के स्थानीय नेताओं में इतनी समझ और संवेदनशीलता नहीं दिखाई कि किसान की लाश कुर्सी पर पड़ी रही और वे भाषण देते रहे।
खंडवा के मांधाता विधानसभा सीट से भाजपा प्रत्याशी की चुनावी सभा में एक सत्तर साल के किसान की कुर्सी पर बैठे बैठे मौत हो गई। बता दें, यहाँ राज्यसभा सदस्य ज्योतिरादित्य सिंधिया सभा करने पहुँचे थे। सभा में पहुँचते ही उन्हें वहाँ मौजूद नेताओं ने बताया कि उटावद निवासी सत्तर साल के किसान जीवन सिंह का कुछ देर पहले ही सभा स्थल पर निधन हो गया। इस पर सिंधिया ने पहले दुख जाहिर किया और दो मिनट मौन रखा। लेकिन किसानों के हित में बात करने वाली भाजपा के स्थानीय नेताओं ने इतनी समझ और संवेदनशीलता नहीं दिखाई कि किसान की लाश कुर्सी पर ही पड़ी रही और वे भाषण देते रहे। घटना के बाद परिजन उन्हें लेकर गांव के लिए रवाना हो गए।